Good morning students, Sunrise Education Academy में आपका स्वागत है। मैं Praveen Soni. लास्ट टाइम पर बेटा चैप्टर नंबर एट अपन ने स्टार्ट किया, मोशन, गति। उसके अंदर अपन ने स्पीड, चाल, वेलोसिटी, वेग, एक्सीलरेशन, त्वरण, साथ ही साथ उनके सिंबल्स, उनके बारे में भी पढ़ा और उनके क्या यूनिट होते हैं, स्पीड वेलोसिटी में क्या डिफरेंस है, ये अपन ने किया। साथ ही साथ एक दो क्वेश्चन भी दिए थे, उम्मीद करता हूँ कर लिए होंगे। आज अपन कंटिन्यू कर रहे हैं एक्सीलरेशन, त्वरण। अब त्वरण के अंदर क्या बताया था बेटा कि समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर जो होती है त्वरण कहलाती है। The rate of change of velocity of an object with respect to time, मतलब समय के साथ वेग में जो परिवर्तन हो रहा है उसको क्या कहेंगे, त्वरण। और ये क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, सदिश राशि है। कहने का मतलब जिसमें मैग्नीट्यूड और क्वांटिटी, परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। ये जो है हमेशा धनात्मक और ऋणात्मक हो सकती है। धनात्मक ऋणात्मक कैसे होती है, यहाँ तक अपन ने किए थे। धनात्मक ऋणात्मक अभी बताऊंगा बेटा, तो देखो देखें, ध्यान देना बेटा। जैसे इनिशियल वेलोसिटी को अपन ने कहा था स्मॉल you, okay, और फाइनल वेलोसिटी को कहा था, क्या कहा था, वी, और टाइम को टी से रिप्रेजेंट किया। तो समय के साथ वेग में परिवर्तन की दर, कहने का मतलब प्रारंभिक वेग सपोज करो ये है यू है, अंतिम वेग वी है, ठीक है। तो अब समय के साथ वेग में परिवर्तन निकालना है तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपॉन समय। तो ए बराबर ए होगा, एक्सीलरेशन त्वरण, ए बराबर v minus u upon t। V क्या है, अंतिम वेग है, यू क्या है, प्रारंभिक वेग है, और टी है समय। ओके, अब negative acceleration is also known as retardation और डी एक्सीलरेशन। जो नेगेटिव, जो ऋणात्मक अगर त्वरण आता है तो उसको रिटार्डेशन या डी एक्सीलरेशन भी कहते हैं। इसकी जो यूनिट है बेटा ध्यान रखना हमेशा क्या होती है, मीटर पर सेकंड स्क्वायर। क्यों? क्योंकि वेग की क्या बताई थी मैंने, वेग की क्या बताई थी, क्योंकि वेग की क्या होती है बेटा, मीटर पर सेकंड, और नीचे क्या समय दे रखा है तो ये समय, तो अब क्या हो जाएगा, ये एस नीचे आ जाएगा ना, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर है ना। या फिर अब अगर ये वापस अगर एस ऊपर जाए तो हो जाएगा माइनस में एम एस माइनस टू, ये तो या तो फिर ये करो या फिर ये, ओके, इस तरीके से। इसके बाद देखो पॉजिटिव और नेगेटिव एक्सीलरेशन कब होते हैं।
ध्यान देना, पॉजिटिव एक्सीलरेशन धनात्मक त्वरण when initial velocity lower than final velocity, जब अंतिम वेग जो है प्रारंभिक वेग से ज़्यादा होता है। अंतिम वेग पचास है, प्रारंभिक वेग बीस है, समय है पाँच सेकंड, तो v minus u upon t ये फॉर्मूला है। V कितना है पचास, u है बीस और समय है पाँच सेकंड, तो पचास में से बीस गए तीस और इसको डिवाइड करेंगे तो ये तो आ गया धनात्मक त्वरण। ओके, और नेगेटिव एक्सेलरेशन कब हुआ? When initial velocity higher than final velocity, जब प्रारंभिक वेग अंतिम वेग से ज़्यादा है। प्रारंभिक वेग सौ है, अंतिम वेग साठ है, उस दरमियान देखो देखें तो उस दरमियान देखो बेटा, जैसे फॉर्मूला है ए बराबर v minus u upon t, अब v कितना है साठ है, साठ माइनस you कितना है सौ अपॉन टी कितना है चार सेकंड, तो साठ में से सौ नहीं जाएंगे तो सौ में से साठ गए तो कितना है माइनस के फोर्टी अपॉन फोर, इसको डिवाइड करेंगे तो माइनस कितना आएंगे minus ten metre per second square है, हो गया। तो कहने का मतलब जब प्रारंभिक वेग अंतिम वेग से ज़्यादा हो तब होगा नेगेटिव, और अंतिम वेग प्रारंभिक वेग से ज़्यादा हो तो पॉजिटिव होगा। अब कभी कभार ये भी कहते हैं कि एक्सीलरेशन क्या जीरो भी होता है, तो जीरो उस केस में होगा जब v बराबर u हो, समझ रहे हो। प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग अगर बराबर है तो उस दरमियान एक्सीलरेशन जीरो भी हो सकता है। ओके बेटा, अब देखो आगे चलते हैं, ध्यान देना बेटा, एट पॉइंट वन के न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, अब वो कर देते हैं, क्योंकि आपके eight point one, eight point two और एट पॉइंट थ्री यही है सिलेबस के अंदर, eight point four, eight point five और एट पॉइंट सिक्स ये नहीं है। ओके, तो इसके जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो देख लो एक बार। एक वस्तु सोलह मीटर की दूरी चार सेकंड में तय करती है तथा पुनः सोलह मीटर की दूरी दो सेकंड में तय करती है, वस्तु की एवरेज चाल। देखो दूरी दो दे रखी है और समय भी दो है, तो टोटल जो है, टोटल डिस्टेंस कहने का मतलब कुल दूरी कितनी हो जाएगी बेटा, सोलह मीटर प्लस सोलह मीटर, टोटल कितनी होगी थर्टी टू, बत्तीस मीटर। ओके, समय टोटल टाइम कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, वहाँ फोर सेकेंड है प्लस टू सेकेंड, तो कितना हो जाएगा छः सेकेंड। ओके, अपन को क्या करना है, एवरेज चाल निकलनी है, एवरेज स्पीड, तो average, average speed is equal to क्या होगा, total distance upon total time. Okay, distance कितना है, थर्टी टू मीटर और टाइम है सिक्स सेकेंड। इसको डिवाइड करेंगे तो पाँच, छः को पाँच से डिवाइड करें, ती बत्तीस को डिवाइड करें छः बचे तीस, छः को और पीछे बचे दो, पॉइंट लगा आएगा चार, लगभग फाइव पॉइंट चार मीटर पर सेकेंड। ओके, तो इस तरीके से ये अपन को कैलकुलेट करना आना चाहिए। सॉरी ना, तो ये थर्टी टू छः से डिवाइड करें तो पाँच हो गया, ये थर्टी, दो बचा जीरो, तीन है ना, फाइव पॉइंट थ्री के आसपास लगभग फाइव पॉइंट थ्री थ्री। ओके, इस तरीके से अपन को कैलकुलेट करना आना चाहिए। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, ध्यान देना बेटा, अगला क्वेश्चन देखो। एक प्रयोग के दौरान अंतरिक्ष यान से एक सिग्नल जो है को पृथ्वी पर पहुंचने में पाँच मिनट का समय लगता है। ठीक है, पृथ्वी पर स्थित स्टेशन से उस अंतरिक्ष यान की अपन को क्या करना है, दूरी को कैलकुलेट करना है। दूरी क्या होगी, अपन को उसकी जो चाल दे रखी है three into ten to the power eight metre per second. देखो देखिए डिस्टेंस दे रखी है, डिस्टेंस को कैलकुलेट करना है बेटा। तो देखो हाँ, तो स्पीड कितनी दे रखी है, स्पीड या वेग three into ten to the power eight metre per second. Okay, time कितना दे रखा है, पाँच मिनट। ओके, तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, हाँ सबसे पहले देखो स्पीड बराबर बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, कहने का मतलब चाल कह दो या वेग कह दो, बराबर दूरी बटा समय। ठीक है, डिस्टेंस कैलकुलेट करना है तो डिस्टेंस को बाहर ले लो, या दूरी बराबर क्या हो जाएगा, स्पीड इंटू टाइम। समझ रहे हो, स्पीड इंटू टाइम। फिर स्पीड कितनी दे रखी है, three into ten to the power eight into time कितना है, पाँच मिनट। अब ध्यान देना बेटा, ये मीटर के अंदर है तो टाइम भी है, अपन को कैलकुलेट करना पड़ेगा किसके अंदर, मीटर के अंदर। पाँच मिनट दे रखे हैं तो पाँच मिनट तो कितने सेकंड हो जाएंगे, पाँच इंटू साठ, एक मिनट में साठ होते हैं तो टोटल हो जाएंगे तीन सौ सेकंड।
तो यहाँ पर अपन इसको तीन सौ सेकंड से मल्टीप्लाई करेंगे। तीन को तीन से मल्टीप्लाई किया कितना, नौ into ten to the power आठ तो है, नौ और दस, टेन टू the power कितने हो जाएंगे, टेन। और दूरी हमेशा किस में होगी, मीटर के अंदर। ये इसका हो जाएगा आंसर। ओके, तो इस तरीके से अपन को करना आना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखो, देखिए पता पड़ गया। अगला क्वेश्चन देखो, अब देखो बेटा अगला क्वेश्चन, यात्रा शुरू होते समय कार का ओडोमीटर 2000 किलोमीटर प्रदर्शित करता है और यात्रा समाप्त पर 2400 किलोमीटर प्रदर्शित कर। शुरू में तो ओडोमीटर 2000 किलोमीटर बता रहा था और समाप्त हुई यात्रा तो उसमें बता रहा है 2400 किलोमीटर। यदि इस यात्रा में आठ और आठ घंटे का समय लगता है तो कार की एवरेज चाल को किलोमीटर पर आवर या किलोमीटर एच माइनस वन और मीटर पर सेकंड में ज्ञात करें। The odometer of a car reads 2000 kilometre at the start of a trip and 2400 kilometre at the end of trip. If the trip took eight hours, अगर ट्रिप के अंदर आठ घंटे का समय लगा है, calculate the average speed of the car in the kilometre per hour and metre per second. देखो देखिए ध्यान दो बेटा, डिस्टेंस कवर्ड बाई कार, ठीक है, शुरू में तो था बेटा 2000 और बाद में हो गया 2400, तो टोटल डिस्टेंस कितनी तय की, 2400 किलोमीटर माइनस 2000 होगा। तो कहने का मतलब टोटल जो डिस्टेंस एस से रिप्रेजेंट करेंगे 400 किलोमीटर दूरी तय की। समय कितना था, एट आवर। ओके, अब अपन को किलोमीटर पर आवर या किलोमीटर एच माइनस वन या किलोमीटर पर आवर के अंदर अपन को कैलकुलेट करना है। तो कैसे करेंगे, अपन को मालूम है कि स्पीड बराबर क्या होता है, बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब किलोमीटर पर आवर में दे रखा है, ये भी किलोमीटर में पर आवर एक यूनिट ये भी होती है। तो इस तरीके से अपन डिस्टेंस कितना है 400 किलोमीटर और टाइम है एट आवर, इसको इससे डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा 50 किलोमीटर पर आवर। ओके, अब इसको मीटर पर सेकंड में लेना है तो ध्यान देना बेटा, देखो 50 किलोमीटर पर आवर है, 50 किलोमीटर पर आवर। तो अब ध्यान देना किलोमीटर में मीटर कितने होते हैं, हज़ार होते हैं, तो 50 इंटू वन थाउजेंड हज़ार हो जाएंगे और मीटर पर सेकंड में लेना है। अब किलोमीटर पर आवर तो एक घंटे में कितने साठ मिनट होते हैं और एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं। अब इसको बोले काटो तो भी कितना आ रहा है, देखो दो जीरो से दो जीरो कट गए, ये तीन, यहाँ आ जाएगा पाँच। ओके, इसके बाद में यहाँ तीन, यहाँ आ जाएगा पच्चीस। ओके, इसको मल्टीप्लाई करो एक सौ पच्चीस अपॉन नौ, तो इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आएंगे, देखो देखें वन टू फाइव, कितने बचे तीन, फिर आया पाँच उतारा अपन ने, ठीक है, लगभग कितना आएगा डिवाइड करो देखें नौ तिया सत्ताईस, कितना आठ बचे पॉइंट जीरो, फिर लगभग नौ अट्ठे बहत्तर, बहत्तर आठ बचा, लगभग thirteen point eight eight metre per second. Okay, इस तरीके से बेटा अपन इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके, अब देखो देखें अगला क्वेश्चन, इस तरीके से अपन को करना आना चाहिए। ओके, देखो बेटा, उषा नब्बे मीटर लंबे तालाब में तैरती है, वह एक सिरे से दूसरे सिरे तक सरल रेखीय पथ पर जाती है तथा वापस आ जाती है। इस दौरान वह कुल एक सौ अस्सी मीटर की दूरी एक मिनट में तय करती है। उषा की एवरेज चाल और एवरेज वेग बताना है। Usha swims in a ninety metre long pool. She covers one eighty metre in one minute by swimming from one end to the other end and back along the same straight path. Find the average speed and average velocity. अब देखो बेटा, टोटल डिस्टेंस कितना हुआ, टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, नब्बे जाती है और नब्बे आती है, तो नब्बे मीटर प्लस नब्बे मीटर तो कितना हो जाएगा, one eighty, one eighty metre हो जाएगा। टाइम कितना है, एक मिनट, एक मिनट यानी साठ सेकंड। ओके, तो एवरेज स्पीड, एवरेज चाल कितनी हो जाएगी, टोटल डिस्टेंस मतलब कुल दूरी अपॉन टोटल टाइम। कितना है बेटा, टोटल डिस्टेंस वन एटी मीटर है अपॉन टोटल टाइम है सिक्सटी सेकेंड। इसको डिवाइड करेंगे तो थ्री मीटर पर सेकेंड, ये तो हो जाएगा टोटल एवरेज स्पीड। अब अपन को कैलकुलेट करना है average velocity. Average velocity कैसे करोगे? डिस्प्लेसमेंट का मतलब हो गया विस्थापन, विस्थापन अपॉन क्या होगा? टाइम, समय। अब डिस्प्लेसमेंट कितना है बेटा? डिस्प्लेसमेंट देखो बेटा नब्बे ही जा रही है और नब्बे ही आ रही है। डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? शॉर्टेस्ट दूरी between initial point and final point. तो फाइनल पॉइंट भी वही है और इनिशियल पॉइंट भी वही है, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो अपॉन टाइम हो जाएगा सिक्सटी सेकेंड। ओके, तो इसको जब इससे डिवाइड करेंगे तो क्या होगा? इसको जब इससे डिवाइड करेंगे तो जीरो मीटर पर सेकेंड। एवरेज वेग तो हो जाएगा जीरो और एवरेज स्पीड हो जाएगी थ्री मीटर पर सेकेंड। ओके बेटा, इस तरीके से अपन को क्वेश्चन आने चाहिए। न्यूमेरिकल क्वेश्चन सारे करवा रहा हूँ, देखो देखें आगे, ये पता पड़ गया। समझ में नहीं आए तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप पूछ सकते हैं nine four six zero six five double six one zero, वापस बता दूंगा, नहीं तो वीडियो को पॉज करके वापस देखें, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। ओके, अब ध्यान देना बेटा। हाँ, विराम अवस्था से राहुल अपनी साइकिल को चलाना शुरू करता है और तीस सेकंड में छः मीटर पर सेकंड का वेग प्राप्त करता है। ठीक है, विराम अवस्था का मतलब क्या हो गया? फर्स्ट केस के अंदर u बराबर जीरो, ठीक है, मीटर पर सेकंड, और तीस सेकंड में टाइम दे रखा है तीस सेकंड। ओके, में छः मीटर पर सेकंड का वेग प्राप्त करता है। अंतिम वेग भी हो जाएगा कितना? छः मीटर पर सेकंड। ओके, वह इस प्रकार ब्रेक लगाता है कि साइकिल का वेग अगले पाँच सेकंड में कम होकर चार मीटर पर सेकंड हो जाए। अब क्या करता है कि कुछ समय साइकिल चलाने के बाद फिर वो ब्रेक लगा रहा है, फिर ये बता रहा है कि उसका जो वेग है छः मीटर पर सेकंड से कम होकर के कितना रह जाए, चार मीटर पर सेकंड। ठीक है, कितने टाइम में? पाँच सेकंड के अंदर। तो दो स्थितियाँ हो गई। सेकंड केस के अंदर क्या हो जाएगा, टाइम तो दे दिया अपन को पाँच सेकंड, ठीक है, और फिर उसका जो प्रारंभिक वेग था वो तो हो जाएगा छः मीटर पर सेकंड। फिर वो क्या कर रहा है, इसी स्पीड से चल रही है, फिर वो ब्रेक लगा रहा है, तो कहने का मतलब अंतिम वेग हो जाएगा चार मीटर पर सेकंड। ओके, दोनों स्थिति में साइकिल के एक्सीलरेशन या त्वरण की गणना करनी है। इंग्लिश में देखो, starting from stationary position Rahul pedals his bicycle to attain a velocity of six metre per second in thirty second.
तीस सेकंड के अंदर जो वेग प्राप्त करता है जीरो से लगा करके छः मीटर पर सेकंड का, देन ही अप्लाई ब्रेक, फिर वो ब्रेक लगा रहा है क्योंकि उस स्पीड में चल रही है व्हीकल, ठीक है। Such that the velocity of the bicycle comes down, उसकी वेलोसिटी कम हो गई ब्रेक लगाने पर, कितनी हुई, चार metre per second in next five second. अगले पाँच सेकंड के अंदर जो है उसकी जो है प्रारंभिक वेग सेकंड केस के अंदर ये होगा और अंतिम वेग चार मीटर पर सेकंड होगा। Calculate the acceleration of bicycle in both the cases. दोनों केस के अंदर अपन को क्या करना है, उसके अंदर जो एक्सीलरेशन है उसको अपन को कैलकुलेट करना है। तो एक्सीलरेशन के अंदर मैंने बताया था v minus u upon t formula. V कितना है छः, यू कितना है जीरो अपॉन टाइम कितना है थर्टी। डिवाइड कर दो बेटा, सिक्स अपॉन थर्टी डिवाइड करेंगे पाँच, इसको डिवाइड करोगे तो पॉइंट दो metre per second square. Okay, point दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये तो आ जाएगा फर्स्ट केस के अंदर। इसके बाद में सेकंड केस के अंदर क्या होगा, ए बराबर v minus u upon t है। देखो देखें तो इस केस में देखो v कितना है चार, u है छः अपॉन टी है पाँच, तो माइनस दो अपॉन पाँच, इसको डिवाइड करोगे तो माइनस के कितना आएंगे पॉइंट चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। होगा क्या नहीं होगा? हम्म भाई v minus you, क्योंकि साइकिल चला रहा है फिर वो ब्रेक लगा रहा है। भाई एक केस के अंदर मान लीजिए जीरो से शुरू किया इसने तो अंतिम पहुंचा छः मीटर पर सेकंड पर, तो ये इसका सपोज करो अंतिम वेग हो गया, ये हो गया प्रारंभिक वेग, ये फर्स्ट केस में। सेकंड केस के अंदर फिर क्या कर रहा है, यहाँ से वापस ये ब्रेक लगा रहा है, तो सेकंड केस के अंदर तो ये उसके लिए प्रारंभिक वेग ये हो जाएगा, और फिर वापस ब्रेक लगा करके वापस कितने पर आ रहा है, चार मीटर पर सेकंड पर, तो ये उसका अंतिम वेग हो जाएगा है। तो फर्स्ट केस सेकंड केस के अंदर और फर्स्ट केस के अंदर अपन इसको इस तरीके से कैलकुलेट करना है, क्योंकि फर्स्ट केस के अंदर जीरो से शुरू हुआ और छः पर पहुंचा, वो तो उसका अंतिम वेग था छः और जीरो है प्रारंभिक वेग। सेकंड केस के अंदर क्या हुआ कि उसका प्रारंभिक वेग हो जाएगा छः मीटर पर सेकंड और अंतिम वेग जो है वो हो जाएगा चार मीटर पर सेकंड, और फॉर्मूला लगा करके अपन इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। ओके बेटा, अब देखो आगे ये पता पड़ गया, वापस मिलाना नहीं तो फिर भी समझ में नहीं आए तो डाउट स्कूल आकर के भी पूछ सकते हो और मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी आप पूछ सकते हैं। Okay, nine four six zero six five double six one zero. Okay बेटा, देखो अगला क्वेश्चन।